Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग SSC GD 2024 exam के लिए एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक का कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं, Waterfall, इंपॉर्टेंट लेक्स और इंपॉर्टेंट Dams. तो ये तीन टॉपिक से रिलेटेड इस वीडियो में 40 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है और इस वीडियो से आपको डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ओके, तो आप लोग अगर पहले से ये टॉपिक पढ़ रखे हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत मजा आएगा रिवीजन करने में। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, सिरकी जलप्रपात कहाँ स्थित है, किस राज्य में स्थित है सिरकी Waterfall? तो आप लोग क्या कहेंगे? अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, जॉग Waterfall कहाँ पर लोकेटेड है, किस राज्य में स्थित है जोग Waterfall? तो आप क्या कहेंगे? Karnataka. Okay, next important question है कि हुंड्रू जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? तो क्या हो जाएगा? सुबर्ण रेखा होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी से उत्पन्न होता है? तो आप क्या कहेंगे? धुआंधार जलप्रपात जो है नर्मदा नदी से निर्मित होता है। ओके, और ये कहाँ है? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंचिकल झरना ये कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में स्थित है कुंचिकल Waterfall? बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फॉल है कुंचिकल, जो कि कहाँ स्थित है? तो आप कहेंगे कर्नाटक राज्य में स्थित है, शिमोगा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका। और ये किस नदी से निर्मित होता है? तो वाराही रिवर से निर्मित होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोलमू Lake कहाँ पर लोकेटेड है? ये भी एक इंपॉर्टेंट Lake है जिसका नाम है चोलमू Lake. तो आप क्या कहेंगे? सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोनार Lake कहाँ पर लोकेटेड है, किस राज्य में लोनार झील स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? महाराष्ट्र। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सस्थाम कोटा झील किस राज्य में स्थित है? तो क्या होगा आपका जवाब? राइट आंसर होगा केरल राज्य में स्थित है सस्थाम कोटा झील। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पुलिकट झील किस राज्य में स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? पुलिकट झील जो है आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट Lake है वेम्बनाड Lake. तो आप क्या कहेंगे? केरल राज्य में ये लोकेटेड है वेम्बनाड Lake. नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? Largest fresh water lake in India. तो आप कहेंगे वुलर Lake.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? Kolleru lake located in which state? तो आप कहेंगे आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांभर Lake किस राज्य में लोकेटेड है? तो आप कहेंगे सांभर Lake जो है वो राजस्थान में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following waterfalls is located in Madhya Pradesh? Madhya Pradesh में कौन सा Waterfall लोकेटेड है? तो आप कहेंगे धुआंधार जलप्रपात। ठीक है, अब देखिए धुआंधार और दूध सागर, तो स्पेलिंग में कंफ्यूज नहीं होना है। दूध सागर Waterfall गोवा राज्य में है और धुआंधार जो है वो मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टममुडी झील किस राज्य में स्थित है? Ashtamudi lake located in which state? तो आप लोग प्रेम पूर्वक कहेंगे केरल राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुने फॉल किस राज्य में लोकेटेड है? कुने जलप्रपात निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? निसंकोच आप कहेंगे महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nagarjuna Sagar dam is situated in the border of Telangana and which state? तो आप क्या कहेंगे? आंध्र प्रदेश। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागार्जुना सागर डैम जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पर सिचुएटेड है और किस नदी पे है ये? तो कृष्णा रिवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतूर बांध किस राज्य में स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? मतूर बांध जो है, मतूर डैम, ये तमिलनाडु में है। ओके, देखिए कावेरी रिवर्स के द्वारा ये निर्मित है, उसके ऊपर है ये डैम। वैगई रिवर के ऊपर जो है वैगई डैम है। Kaveri river is called the Gangas of South India. Next question है, कौन सा झरना गोवा राज्य में है? वो कौन सा Waterfall है जो गोवा में स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? दूध सागर Waterfall. अलमाटी बांध किस राज्य में स्थित है? अलमाटी बांध जो है कर्नाटक राज्य में स्थित है। ओके, कृष्णा रिवर के ऊपर ये डैम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीनमुट्टी जलप्रपात निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो मीनमुट्टी फॉल जो है ये लोकेटेड है केरल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इडुकी बांध किस नदी पर स्थित है? इडुकी बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? तो आप कहेंगे Periyar river. Okay, Idukki dam is located on the Periyar river in Kerala and it's also known as Arch dam. Arch dam भी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा बांध किस राज्य में स्थित है? In which state is the longest dam of India located? तो आप कहेंगे Odisha. Okay, Hirakud dam is the longest dam in India located on Mahanadi in Odisha.
मैथन बांध किस राज्य में स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? Maithon dam located in which state? तो झारखंड हो जाएगा correct answer. Maithon dam and Tilaiya dam is situated on Barakar river in Jharkhand. ये सब किस नदी पे है बांध? तो आप कहेंगे बराकर रिवर के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में आपको शिव समुद्रन मिलेगा? तो ये जो शिव समुद्रन है ये कहाँ है? तो कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट है, पोंग बांध किस राज्य में स्थित है? पोंग डैम जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य में है। ओके, पोंग बांध। Pong Dam is located in Himachal Pradesh and it is on the Beas river. Beas river के ऊपर है ये डैम, पोंग डैम। बरही पानी जलप्रपात निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो बरही पानी जलप्रपात जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो आप कहेंगे ओडिशा राज्य में स्थित है। कृष्णा राज सागर बांध कहाँ स्थित है? Krishna Raj Sagar dam is located in which state? तो आप कहेंगे कर्नाटक। नेक्स्ट, राव कावेरी रिवर के ऊपर है ये कृष्णा राज सागर डैम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल के सबसे बड़े झरने का क्या नाम है? केरल के सबसे बड़े झरने का नाम है अथीरा पिलई बांध, सॉरी फॉल। ओके, अथीरा पिल्ली फॉल जो है ये कहाँ है? केरल में है। नेक्स्ट है, बगलिहार बांध कहाँ स्थित है? Baglihar dam is located in which, in where? तो आप कहेंगे जम्मू एंड कश्मीर में है बगलिहार डैम। ओके, देखिए Baglihar dam also known as Baglihar hydro electric power project, और ये चेनाब नदी के ऊपर है। अपने समय की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में से एक भोपाल झील का निर्माण किस शताब्दी में किया गया था? Bhopal lake is one of the largest artificial lake of its time was built in which century? तो आप कहेंगे इलेवेंथ सेंचुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is not a fresh water lake in India? Fresh water lake इनमें से कौन सा नहीं है? भीमताल, लोकतक, बड़ा बड़े पानी या सांभर? तो आप क्या कहेंगे? सांभर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भमवाली वजराए झरना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। ओके, और ये उर्मोदी रिवर के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोसेघर झरना किस नदी, किस राज्य में स्थित है? थोसेघर Waterfall किस राज्य में लोकेटेड है? तो आप कहेंगे महाराष्ट्र में लोकेटेड है थोसेघर Waterfall. नेक्स्ट क्वेश्चन है, खंडधर जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? खंडधर Waterfall किस राज्य में लोकेटेड है? ओडिशा राज्य में लोकेटेड है। नेक्स्ट है, थलियार फॉल कहाँ पे लोकेटेड है?
तो आप क्या कहेंगे? तमिलनाडु में स्थित है और मंजलार नदी के ऊपर है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चूलिया जलप्रपात डैश में चंबल नदी पर स्थित है। चूलिया Waterfall कहाँ है? तो राजस्थान में है और चंबल नदी के ऊपर है ये। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी झील श्रीहरिकोटा द्वीप द्वारा बंगाल की खाड़ी से अलग होती है? तो वो कौन सा Lake है? तो आप क्या कहेंगे? पुलिकट Lake कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच पद, आ, पद, आ, पदारा झील ये कहाँ पे है? Pachpadra lake located in which state? तो आप क्या कहेंगे? राजस्थान कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है खंडधार Waterfall कहाँ पे लोकेटेड है? तो राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा। तो इस तरीके से हमने Waterfall, Lake और डैम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता था वो हमने यहाँ पर कर लिया है रिवीजन। तो उम्मीद है कि आपको ये सब रिवीजन क्लास से बहुत ज़्यादा हेल्प हो रहा होगा। अगर हेल्प हो रहा है तो आप लोग कमेंट करके अपना ग्रेटिट्यूड दिखा सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट।